सबसे पहले मैं यहाँ पर यूज़ ले रहा हूँ, यह है हुडा ब्यूटी का फाउंडेशन। और फाउंडेशन लगाने से पहले आप अपने फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर ले। मैंने अपने फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लिया है और उसके बाद मैं अब फाउंडेशन अप्लाई कर रहा हूँ। फाउंडेशन की एक दो ड्रॉप ले लूँगा और अपने पूरे फेस पे डॉट डॉट मोशन पे ही अप्लाई करूँगा। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, फाउंडेशन को एक साथ ही अप्लाई कर लेते हैं, जिसके जिसके कारण उनका जो फेस होता है वो पैची पैची सा लगने लग जाता है। इसलिए फाउंडेशन हमेशा है ना डॉट डॉट मोशन पे ही अप्लाई करें। और फाउंडेशन को नेक एरिया पे भी लगाए जिससे आपका फेस और नेक दोनों इवन लगे। सो, अब मैं इसको ब्लेंड करने के लिए यहाँ पर एक ब्लेंडिंग ब्रश यूज़ लूँगा और ये फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड कर देता है। यदि आपके पास ब्लेंडिंग ब्रश नहीं है तो आप अपने हाथों से भी इजीली इसको ब्लेंड कर सकते हैं क्योंकि ये फाउंडेशन अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। इस फाउंडेशन की कवरेज मीडियम है और एक अच्छा सा ग्लो प्रोवाइड करता है आपके फेस पे। ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, परचेज़ कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और मैंने इसके ऊपर पर्सनल एक रिव्यू भी करा हुआ है, देखना हो तो आपका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो मैं इसको अच्छे से पूरे फेस को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगा। सो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये मेरे फेस को एक इवन टोन प्रोवाइड किया है और एक शाइनिंग भी आ रहा है अच्छे से। सो आप लेना चाहो ले सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। फाउंडेशन को सेट करने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ ले रहा हूँ, ये है ब्लू हेवन का सिफारा का लूज़ पाउडर। लूज़ पाउडर लगाने से आपका फेस का जो फाउंडेशन है वो सेट होता है, ग्रीज नहीं करता है और आपका फेस एक हाइड्रेटिंग रहता है। सो मैं इसका थोड़ा सा अमाउंट लूँगा और ब्रश की सहायता से अपने फेस पे इसको मैं अप्लाई कर लूँगा। और इसकी स्मेल भी बहुत अच्छी है और ये affordable प्राइस का प्रोडक्ट है। इसके ऊपर भी मैंने एक पर्सनल वीडियो बनाया हुआ है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। और अभी पर्पल डॉट कॉम पर सेल चल रही है, सो प्लीज़ गाइज़ आप ज़रूर चेकआउट करा करो पर्पल डॉट कॉम पे। बहुत हमेशा वहाँ पर ज़्यादातर सेल चलती रहती है, तो वहाँ पर आपको affordable प्राइस के प्रोडक्ट मिलते मिलते रहेंगे। सो मैं इसको अच्छे से अपने सेट कर लूँगा और आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा ब्राइटनिंग इफेक्ट आया है इसको लगाने से। अब अपने फेस को कंटूर एंड ब्राउजिंग करने के लिए मैं यहाँ पर कंटूर एंड ब्राउजिंग वाली एक प्लेट यूज़ ले रहा हूँ, जिसमें से ब्राउन शेड लूँगा और अपने ब्रश पे लगा करके अपने चिक एरिया पे अच्छे से मैं इसको अप्लाई करूँगा। इसको लगाने से आपका फेस का जो एक शेप है वो अच्छे से निखर के आता है और आपका फेस वाइट वाइट नहीं लगता, एक ब्राउजिंग लुक आता है इसको लगाने से। सो मैं अपने थोड़ा सा इसको फॉरहेड पे भी लगा लूँगा और और मैं यहाँ पर नोज़ को भी यहाँ पर कंटूर करूँगा। सो थोड़ा जिससे आपकी नोज़ भी थोड़ी सी स्लिम लगेगी। सो मैं अच्छे से इसको अपनी नोज़ को भी यहाँ पर ब्रॉन्ज कर लूँगा। सो एक शेप आ जाती है नोज़ की भी। सो आप देख सकते हैं।
अब अपने फेस को ग्लोई एंड डोई बनाने के लिए मैं यहाँ पर यूज ले रहा हूँ यह स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर प्लेट। और गाइज इसको लगाने से आपका फेस बहुत ज़्यादा ऐसे शाइनिंग मारता है। सो मैं इसको अपने चिक एरिया पे जहाँ पर मुझे ग्लो लाना है वहाँ पर मैं इसको अच्छे से अप्लाई कर लूँगा। और ये बिल्कुल affordable प्राइस का प्रोडक्ट है, इसको आप पार्टीज़ में इनमें लगा के जाओगे तो आपका फेस बहुत शानदार से ब्राइटनिंग इफेक्ट करेगा। सो मैंने इसको अप्लाई कर लिया है और ये मेरा कंप्लीट लुक है।